नमस्कार दोस्तों, मैं गजेंद्र साहू आप सभी का स्वागत करता हूं BAGHEL ट्यूटोरियल के इस e-education platform पर। मैं आज फिर से आप सभी के समक्ष T20 सीरीज का एक नया वीडियो लेकर उपस्थित हुआ हूं। आज के इस वीडियो पे हम लोग देखेंगे छत्तीसगढ़ की जनजातीय एवं लोक कला संस्कृति से संबंधित महत्वपूर्ण 20 बहुविकल्पी प्रश्न, जो आगामी जितने भी एग्जाम होने वाले हैं सबके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होंगे। ठीक है, तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। देखिएगा हमारा पहला क्वेश्चन क्या है, बहुत ही लेवल क्वेश्चन है तो अच्छे से ध्यान दीजिएगा। देखो पहला क्वेश्चन क्या है, निम्न में से कौन सा कथन भतरा नाट से संबंध नहीं रखता। ठीक है, निम्न में से कौन सा कथन भतरा नाट से संबंध नहीं रखता, या क्वेश्चन क्या बोला गया है, संबंध नहीं रखता, संबंध नहीं रखता ना, क्वेश्चन को भी ध्यान से पढ़ना है। ठीक है, ऑप्शन दिया गया है ए, इनमें स्त्री एवं पुरुष दोनों भाग लेते हैं। ठीक है, स्त्री एवं पुरुष दोनों भाग लेते हैं। बी क्या है, इसकी विषय वस्तु पौराणिक कथाओं पर आधारित होती है। सी क्या है, देखो बस्तर की जनजाति में भतरा नाट प्रसिद्ध है। और डी क्या है, इसे ओडिया नाट भी कहा जाता है। ठीक है, आप सभी ने ऑप्शन पढ़ लिए होंगे। पहले एक बार हम लोग चर्चा कर लेते हैं भतरा नाट होता क्या है, फिर ऑटोमेटिकली हम लोग को आंसर का पता चल जाएगा। ठीक है, तो भतरा नाट, सबसे पहले तो भतरा नाट को भतरा नाट क्यों कहते हैं? ठीक है, भतरा नाट क्यों कहा जाता है, क्योंकि इसे भतरा जनजाति के द्वारा किया जाता है। ठीक है, <clears throat> भतरा जनजाति के द्वारा किए जाने के कारण इसे भतरा नाट कहा जाता है। और जो भतरा जनजाति का विस्तार कहाँ है, तो भतरा जनजाति का विस्तार मुख्य रूप से बस्तर जिला में है। ठीक है, बस्तर जिला में, याद रखिएगा। इस भतरा नाट को उड़िया नाट के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, उड़िया नाट के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि इस भतरा नाट में उड़ीसा का प्रभाव दिखाई देता है। ठीक है, उड़ीसा का प्रभाव दिखाई देने के कारण इसे उड़िया नाट के नाम से भी जाना जाता है। एक महत्वपूर्ण चीज और याद रखना, इस भतरा नाट में, ठीक है, इस भतरा नाट में केवल और केवल पुरुष लोग भाग लेते हैं। ठीक है, केवल और केवल पुरुष लोग भाग लेते हैं, इसमें स्त्री लोग, स्त्री लोग इसमें भाग नहीं लेते, ध्यान रखिएगा। ठीक है, भतरा नाट में केवल और केवल पुरुष लोग भाग लेते हैं। ठीक है, और जो इन पुरुष लोग भाग लेते हैं इनको क्या कहा जाता है, नाटकुरिया बोलते हैं। क्या बोलते हैं, नाटकुरिया। अर्थात जो पुरुष कलाकार है वो भतरा नाट में जो भाग लेते हैं उन्हें क्या बोलते हैं, नाटकुरिया कहा जाता है। क्या कहा जाता है, नाटकुरिया, इसको भी याद रखना है। और इस भतरा नाट को, भतरा नाट को बस्तर में आदिवासी थिएटर के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, इसे बस्तर में आदिवासी थिएटर, ठीक है, भतरा नाट को बस्तर में आदिवासी थिएटर, थिएटर, आदिवासी थिएटर के नाम से भी जाना जाता है। तो इतना सभी महत्वपूर्ण बिंदु को आपको याद रखना है। तो चलो चलते हैं हमारे क्वेश्चन पे कि निम्न में से कौन सा कथन भतरा नाट से संबंध नहीं रखता। देखो इस, इसमें स्त्री एवं पुरुष दोनों भाग लेते हैं, अभी हम लोग पढ़े जस्ट इसमें केवल और केवल पुरुष लोग भाग लेते हैं, स्त्री लोग भाग नहीं लेते, तो ये कथन क्या हो जाएगा हमारा, गलत हो जाएगा। दूसरा क्या देखो, इसकी विषय वस्तु पौराणिक कथाओं पर आधारित होती है, ये करेक्ट है, सही है, ठीक है। जो भतरा नाट इसका जो विषय वस्तु होता है वो पौराणिक जो कथाओं पर उस पर आधारित होता है। तीसरा क्या है, बस्तर की जनजाति में भतरा नाट प्रसिद्ध है, अभी देखिए जस्ट भतरा जनजाति के द्वारा किया जाता है। और चौथा क्या है, इसे ओडिया नाट भी कहा जाता है, ठीक है। इस नाट में उड़ीसा का प्रभाव दिखाई देता है, इसलिए ओडिया नाट भी कहा जाता है, ठीक है। तो कौन सा कथन सही नहीं है, कौन सा कथन संबंध नहीं रखता, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, इनमें स्त्री एवं पुरुष दोनों भाग लेते हैं, क्योंकि हमने देखे इसमें केवल और केवल पुरुष लोग भाग लेते हैं, स्त्री लोग भाग नहीं लेते, ठीक है। तो होपफुली आप सभी को समझ में आया होगा। जितने भी हम लोग कुछ महत्वपूर्ण बिंदु देखे उसको आपको याद रखना है, ठीक है। भतरा नाट आता ही है क्वेश्चन में। चलो फिर लोग चलते हैं अब दूसरा क्वेश्चन में। दूसरा क्वेश्चन क्या है देखिए, देख, देख, जैसे कि आप लोग डायग्राम से देख पा रहे हो, यह है भतरा नाट, इसमें केवल पुरुष लोग भाग लिए हैं, ठीक है। और इन सभी पुरुष कलाकारों को क्या कहा जाता है, तो नाटकुरिया कहा जाता है। क्या कहा जाता है, नाटकुरिया। तो इसको अच्छे से याद रखिएगा, ठीक है। चलो अब हम लोग चलते हैं हमारे दूसरा क्वेश्चन में। देखो ये भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। क्या बोल रहा है, तीजन बाई के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है, <clears throat> ठीक है। तीजन बाई के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है, आप सभी को पता है तीजन बाई हमारे छत्तीसगढ़ की पंडवानी गायिका है, ठीक है। तो उसके बारे में कौन सा कथन सही नहीं है पूछा गया है। देखो ए ऑप्शन में क्या है, इन्हें उन्नीस सौ सत्तासी में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। बी इन्हें 2002 में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। सी इन्हें 2019 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। और डी यह कापालिक शैली की गायिका है, ठीक है। थोड़ा जान लेते हैं हम लोग तीजन बाई के बारे में। तो तीजन बाई, ठीक है, तीजन बाई, तीजन बाई का जन्म कहाँ हुआ है, तो गनियारी ग्राम में। कहाँ हुआ है, गनियारी ग्राम में, ठीक है। गनियारी ग्राम कौन से जिला है, तो दुर्ग जिला में, ठीक है। गनियारी ग्राम दुर्ग जिला में इसका जन्म हुआ है, ठीक है। ये पंडवानी की प्रमुख गायिका है। पंडवानी की दो शैली होती है, कौन कौन सा, वेदमती और कापालिक, ठीक है। पंडवानी की दो शैली है, वेदमती और दूसरा हो जाएगा कापालिक, ठीक है। पहला वेदमती और दूसरा क्या हो जाएगा, कापालिक। तो ये कापालिक शैली की गायिका है तीजन बाई, ठीक है। पंडवानी के कापालिक शैली की गायिका है, याद रखना है इसको, ठीक है। <clears throat> अब स्टेटमेंट जो दिया उसको पढ़ लेते हैं। इन्हें उन्नीस सौ सत्तासी में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था, ये करेक्ट है, ठीक है। तीजन बाई को, तीजन बाई को उन्नीस सौ सत्तासी में, उन्नीस सौ सत्तासी में पद्मश्री से सम्मानित किया गया, ठीक है। पद्मश्री से सम्मानित किया उन्नीस सौ सत्तासी में। 2003 में, ठीक है, 2003 में इसे पद्म भूषण से सम्मानित किया गया, पद्म भूषण से, ठीक है, याद रखना है। उसके बाद 2019 में, ठीक है, 2019 में इन्हें पद्म विभूषण, ठीक है, पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया, पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया, ठीक है, इसको याद रखना है। और कुछ कुछ और सम्मान है जो इसको सम्मानित किया गया उसको भी याद रखना है, कब उसको सम्मानित किया गया था, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछते हैं। जैसे कि उन्नीस सौ पंचानवे, ठीक है, उन्नीस सौ पंचानवे में इन्हें संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार सम्मानित किया गया था, ठीक है, संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार, ठीक है, अकादमी पुरस्कार उन्नीस सौ पंचानवे में इन्हें संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, याद रखना है आपको। और वैसे ही एक डेट और याद रखना है 2018, ठीक है, 2018 में इसे फुकुओका पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। फुकुओका, ये फुकुओका पुरस्कार कहाँ दिया जाता है, ये जापान में दिया जाता है और ये कला से संबंधित पुरस्कार है जो किसको मिला है, तीजन बाई को मिला है, ठीक है। तो ये सभी जो पुरस्कार मिले हैं कब कब मिले हैं उसको याद रखना है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। उन्नीस सौ सत्तासी में पद्मश्री मिला, 2003 में पद्म भूषण मिला है और 2019 में पद्म विभूषण मिला है, ठीक है। उन्नीस सौ में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार मिला है और 2018 में फुकुओका पुरस्कार मिला है। तो देखते हैं कथन क्या वो बोल रहे हैं। इन्हें उन्नीस सौ सत्तासी में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था, करेक्ट है ये तो। इन्हें 2002 में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था, लेकिन अभी जैसे हमने देखे 2003 में किया गया, तो ये हमारा जो कथन है गलत हो जाएगा। ती, तीसरा क्या है, इन्हें 2019 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था, ये भी करेक्ट है, ठीक है। और चौथा, यह कापालिक शैली की गायिका है, यह कापालिक शैली की गायिका है, तो ये भी क्या हो जाएगा, करेक्ट। तो इसमें कौन सा कथन सही नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा हम लोग पंडवानी के बारे में चर्चा कर लेते हैं। पंडवानी क्या है, तो पंडवानी महाभारत की कथा पर आधारित छत्तीसगढ़ी में गीतमय आख्यान है। क्या है, महाभारत की कथा पर आधारित छत्तीसगढ़ी में गीतमय आख्यान है, ठीक है। और इस पंडवानी के जो प्रमुख नायक कौन होते हैं, तो भीम होते हैं, और नायिका कौन होती है, तो द्रौपदी, ठीक है। प्रमुख नायक भीम और नायिका कौन है, तो द्रौपदी, याद रखिएगा। और इस पंडवानी में जो वाद्य यंत्र प्रयोग होता है, तंबूरा और करताल, इसको भी क्वेश्चन में पूछा जाता है कि कौन सा वाद्य यंत्र है, पंडवानी में कौन सा वाद्य यंत्र प्रयोग होता है, तो तंबूरा और करताल याद रखना आप लोग को, ठीक है। और पंडवानी में जो हुकारू भरते हैं, जो हुकारू भरते हैं उसको रागी कहा जाता है, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। तो पंडवा उसके बाद देखते हैं पंडवानी गायन की दो शैली होती है, कौन कौन सा, वेदमती और कापालिक, ठीक है। पंडवानी गायन की दो शैली होती है, वेदमती और कापालिक। वेदमती शैली में क्या किया जाता है, इसमें केवल शास्त्र सम्मत गायन का कार्य होता है, ठीक है। वेदमती शैली में केवल शास्त्र सम्मत गायन का कार्य होता है, लेकिन कापालिक शैली में क्या होता है, गायन के साथ साथ नृत्य भी होता है। तो तीजन बाई इन्हीं कापालिक शैली की क्या है, गायिका है, ठीक है। तो इतना सभी को आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अब उसके बाद चलते हैं हम लोग तीसरा क्वेश्चन में। तो दूसरा क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा बी। बी जो कथन है वो गलत है, क्योंकि जो इन्हें पद्म भूषण का पुरस्कार कब मिला गया है, कब दिया गया है, तो 2003 में दिया गया है, ठीक है। ये चलिए तीसरा क्वेश्चन में चलते हैं हम लोग। <clears throat> हमारा तीसरा क्वेश्चन क्या है, देखिए, जिसे आप लोग देख पा रहे हो, ये पंडवानी की गायिका है तीजन बाई, ठीक है, याद रखना है इसको, ठीक। अब उसके बाद देखते हैं तीसरा क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ के ग्रामीण क्षेत्रों में विवाह संस्कार के सोपान, ये भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। छत्तीसगढ़ के ग्रामीण क्षेत्रों में विवाह संस्कार के सोपान है, ठीक है, ये मतलब कौन कौन से रस्म है उसको विवाह में किया जाता है, है ना, यही क्वेश्चन पूछा गया। पहला ऑप्शन दिया गया ए, तेल माटी चूल माटी तेल मायन भावर फिर बारात। बी में क्या दिया गया है, तेल माटी चूल माटी मायन तेल बारात फिर भावर। सी में दिया गया है चूल माटी तेल माटी तेल मायन बारात, और डी में इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ये सी, ठीक है। सबसे पहले चूल माटी का संस्कार होता है, उसके बाद तेल माटी का, उसके बाद तेल का, उसके बाद मायन का, फिर अंत में होता है बारात का, ठीक है। तो इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग इसका आंसर हो जाएगा सी, ठीक है। पहला चूल माटी, फिर तेल माटी, फिर तेल, फिर मायन, फिर बारात, समझ आ गया। तो ये हुआ हमारा तीसरा क्वेश्चन का आंसर सी, ठीक है। देखते हैं आप लोग जैसे डायग्राम से देख पा रहे हो, ठीक है, ये बारात का है, ये बारात का है, ये चूल माटी का हो जाएगा, ये तेल माटी का हो जाएगा और ये मायन का है, ठीक है। तो इसको भी आपको ध्यान में रखना है। यही तो था, देखो पहला चूल माटी होता है, तो चूल माटी कौन सा है, ये चूल माटी हो गया, देखो मिट्टी की खुदाई कर रहे हैं, ठीक है। दूसरा क्या है, तेल माटी, ये तेल माटी हो जाएगा, ये तेल माटी। तीसरा क्या है, देखो तेल, तेल है, उसके बाद मायन, फिर बारात, ठीक है। तेल, ये तेल हो जाएगा, उसके बाद मायन होता है, फिर ये अंत में क्या है, बारात, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सी, चूल माटी, तेल माटी, तेल, मायन और बारात, ये हो जाएगा इसका आंसर, ठीक। ये चौथा क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए चौथा क्वेश्चन क्या है, चौथा क्वेश्चन क्या है, देखो निम्न कथनों कथनों पर विचार कीजिए, ठीक है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। देखते हैं कथन क्या है। पहला दिया गया भोजली का आयोजन सावन में किया जाता है, ठीक है, भोजली का आयोजन सावन में किया जाता है, पहला कथन। दूसरे क्या है, रथ यात्रा आषाढ़ शुक्ल पक्ष द्वितीया को मनाया जाता है, मनाते हैं, ये दिया गया है। तीसरा, हल षष्ठी व्रत का उद्देश्य संतान की दीर्घायु के लिए होता है, ठीक है। चौथा, छेरछेरा त्यौहार पौष माह में मनाया जाता है। कौन सा कथन गलत है, देखो क्या पूछा जा रहा है, कौन सा कथन गलत है, कौन सा कथन गलत है उसको देखना है, ठीक है। ऑप्शन आप लोग के पास दिया गया है एक व दो, केवल एक, केवल दो और केवल तीन, ठीक है। तो बारी बारी से सभी कथन पर थोड़ा चर्चा करते हैं। भोजली का आयोजन सावन में किया जाता है, ये ये जो कथन है वो गलत हो जाएगा, क्योंकि भोजली का आयोजन, भोजली का आयोजन है वो भादो, ठीक है, भादो में, भादो में कृष्ण पक्ष प्रथमा को, ठीक है, भादो में कृष्ण पक्ष प्रथमा, ठीक है, कृष्ण पक्ष प्रथमा को किया जाता है भोजली पर्व का आयोजन, ठीक है। और ये जो भोजली पर्व है ये मित्रता का प्रतीक है, है ना। और इसी भोजली पर्व के दौरान भोजली गीत गाया जाता है जिसमें गंगा माता का नाम बार बार आता है, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। तो भोजली पर्व का जो आयोजन होता है वो भादो माह में कृष्ण पक्ष प्रथमा को होता है, लेकिन ऑप्शन में दिया गया है सावन में होता है, तो ये हमारा गलत हो जाएगा, ठीक है, पहला कथन। दूसरा देखते हैं, रथ यात्रा आषाढ़ शुक्ल पक्ष द्वितीया को मनाते हैं, ये करेक्ट है, ठीक है। रथ यात्रा आषाढ़ शुक्ल पक्ष द्वितीया को मनाया जाता है। आप सभी को पता है जो रथ यात्रा पर्व मनाने की शुरुआत काकतीय वंशी शासक पुरुषोत्तम देव ने किया था, और इस रथ यात्रा पे तुपकी का एक विशेष महत्व होता है, आगे देखेंगे तुपकी क्या होता है, ठीक है, ये भी तो ये भी करेक्ट हो जाएगा स्टेटमेंट कथन। तीसरा देखते हैं, हल षष्ठी व्रत का उद्देश्य संतान की दीर्घायु के लिए होता है, ठीक है, हल षष्ठी व्रत का उद्देश्य संतान की दीर्घायु के लिए होता है, ये भी सही <clears throat> सही कथन है, ठीक है। अभी हल षष्ठी इसी को कमरछठ त्यौहार के नाम से भी जाना, जाना जाता है, ठीक है। हल षष्ठी त्यौहार वो जितने भी संतानवती महिलाएं होती है, ठीक है, वो अपने संतान के दीर्घायु के लिए इस व्रत को रखती है, ठीक है, अपने संतान के दीर्घायु के लिए इस व्रत को रखती है, तो इसको ध्यान देना है। और हल षष्ठी जो त्यौहार है वो कब मनाया जाता है, तो ये मनाया जाता है भादो माह में, ठीक है, भादो माह में, भादो माह में कृष्ण पक्ष षष्ठी को, ठीक है, कृष्ण पक्ष षष्ठी को मनाया जाता है, षष्ठी को मनाया जाता है, कृष्ण पक्ष षष्ठी को मनाया जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। ये अब उसके बाद चौथा कोई चौथा कथन क्या है, छेरछेरा त्यौहार पौष माह में मनाया जाता है, ये भी सही है, पौष माह के पूर्णिमा को छेरछेरा त्यौहार मनाया जाता है, ठीक है, तो ये भी कथन भी क्या है, सही है। भाई पूछा गया था कौन सा कथन गलत है, तो पहला ही कथन गलत हो जाएगा, क्योंकि भोजली का आयोजन भादो माह में कृष्ण पक्ष प्रथमा को होता है, लेकिन ऑप्शन में दिया गया है कि भोजली का आयोजन सावन में किया जाता है, तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, देखिए केवल एक, केवल एक गलत, अर्थात बी करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका, ठीक है। ये अब नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, पांचवा क्वेश्चन। पांचवा क्वेश्चन क्या है, देखिए जैसे कि आप लोग देखो डायग्राम से देख पा रहे हो, ठीक है, ये ये क्या है, डायग्राम्स आप लोग देख पा रहे हो, ये क्या है, देखो इसी को भोजली कहते हैं। ये क्या है, भोजली, मतलब एक छोटे से टोकरी पे गेहूं और चावल का उसके दाने को डाल दिया जाता है, जब इस पौधा निकल जाता है छोटा छोटा, उसी को भोजली कहा जाता है, ठीक है, उसी को भोजली कहा जाता है। देखो इसका विसर्जन कर रहे हैं, भोजली का विसर्जन कर रहे हैं, ठीक है। ये यहाँ देखो, ये कमरछठ, हल षष्ठी, ठीक है, हल षष्ठी व्रत, हल षष्ठी त्यौहार है जिसमें जो महिलाएं हैं अपने बच्चों के दीर्घायु के लिए क्या रखी हैं, व्रत रखे हुए हैं, ठीक है। यहाँ देखो छेरछेरा पर्व, जम्मू संगी संगवारी मतलब छेरछेरा तिहार के गाड़ा गाड़ा बधाई भूपेश BAGHEL जी बोल रहे हैं, ठीक है। और उसके बाद देखो ये क्या है, गोंचा पर्व, ठीक है, गोंचा पर्व रथ यात्रा पर्व जिसे बस्तर अंचल में मनाया जाता है, ठीक है ना। कब मनाते हैं, तो आषाढ़ माह में शुक्ल पक्ष द्वितीय को मनाया जाता है, ठीक है। तो ये सबको आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए हम हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। पांचवा क्या है, निम्न में से सत्य कथन है, निम्न में से सत्य कथन है, क्या पूछा जा रहा है, ध्यान दीजिएगा, सत्य कथन है, ठीक है, सत्य पूछा जा रहा है, ठीक है। पहला, गंगा दशहरा का आयोजन वैशाख माह में होता है, पहला कथन। दूसरा क्या है, बड़े भजन का रामनवमी का मेला पौष माह में होता है। तीसरा क्या है, देखो तुपकी दशहरा पर्व से संबंधित है। चौथा क्या है, जाजल देव महोत्सव का आयोजन कवर्धा में होता है, ठीक है। तो बारी बारी सभी से, बारी बारी हम लोग सभी कथन पे क्या करते हैं, चर्चा करते हैं, ठीक है। पहला, गंगा दशहरा का आयोजन वैशाख माह में होता है, ये गलत हो जाएगा, ठीक है। जो गंगा दशहरा का आयोजन होता है वो ज्येष्ठ माह में होता है। कब होता है, ज्येष्ठ माह में, ज्येष्ठ माह में शुक्ल पक्ष दशमी को, ठीक है, ज्येष्ठ माह में शुक्ल पक्ष दशमी को, ठीक है, शुक्ल पक्ष दशमी को गंगा दशहरा का आयोजन किया जाता है, याद रखना, ठीक है। शुक्ल पक्ष दशमी को गंगा दशहरा का आयोजन किया जाता है। किस क्षेत्र में होता है, तो चिरमिरी और बैकुंठ बैकुंठपुर क्षेत्र में, ठीक है। इसको भी याद रखना आपको, चिरमिरी, ठीक है, चिरमिरी और बैकुंठपुर क्षेत्र, ठीक है, बैकुंठपुर क्षेत्र में इसको मनाया जाता है, ठीक है, गंगा दशहरा को मनाया जाता है। उनकी ऐसी मान्यता है कि इस दिन, ठीक है, अर्थात कौन से दिन, तो ज्येष्ठ माह में शुक्ल पक्ष दशमी के दिन जो गंगा माता है वो देवलोक से पृथ्वी पर पृथ्वी पर अवतरित हुए, ठीक है। तो इसी कारण इसी कारण वो लोग उसका सम्मान करने के लिए, है ना, या उसका स्वागत करने के लिए इस गंगा दशहरा का आयोजन करते हैं। और इस गंगा दशहरा के दौरान वो लोग आसपास में जितने भी जो पोखर होते हैं, तालाब होते हैं, वहाँ जाकर स्नान करते हैं। तो इसको भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो गंगा दशहरा का आयोजन ज्येष्ठ माह में शुक्ल पक्ष दशमी को होता है। यहाँ पर वैशाख दिया गया है तो क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। हमको पहचानना है, सत्य कथन पहचानना है। बड़े भजन का रामनवमी का मेला पौष माह में होता है, ठीक है। बड़े भजन का रामनवमी का मेला पौष माह में होता है, ये करेक्ट कथन है, ठीक है। बड़े भजन का जो रामनवमी का मेला होता है ये पौष माह, देखो ये क्वेश्चन अभी हाल ही में CGPSC के एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है, प्रीलिम्स में, ठीक है। तो बड़े भजन का जो रामनवमी का मेला कौन से माह में होता है, तो पौष माह में होता है, इसको आप लोग को ध्यान रखना है, ठीक है, पौष माह में होता है। शुक्ल पक्ष एकादशी को बड़े भजन का रामनवमी का मेला होता है पौष माह में, तो ये कथन हमारा सही हो जाएगा। तीसरा देखो, तुपकी दशहरा पर्व से संबंधित है, ठीक है, ये भी गलत हो जाएगा। तुपकी कौन से पर्व से संबंधित है, तुपकी तो रथ यात्रा या गोंचा पर्व से संबंधित है, ठीक है। रथ यात्रा या इसी को गोंचा पर्व बोलते हैं, गोंचा पर्व तो तुपकी है रथ यात्रा गोंचा पर्व से संबंधित है। तुपकी एक बांस से बना हुआ वाद्य यंत्र होता है जिसे फूंक कर बजाते हैं, ठीक है। इसे भगवान जगन्नाथ की सलामी के लिए चलाया जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। चौथा कोई चौथा स्टेटमेंट क्या है? जाजल दो महोत्सव का आयोजन कवर्धा में होता है। आप सभी को पता होगा कि जाजल दो महोत्सव का आयोजन कहाँ होता है? जांजगीर चांपा में होता है। तो ये भी स्टेटमेंट क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें सत्य कथन को चुनना है, तो पहले तो गलत था। तुपकी कब कब चलाते हैं? तो तुपकी रथ यात्रा गोंचा पर्व में चलाते हैं। जाजल दो महोत्सव जांजगीर चांपा में होता है। तो बड़े भजन को रामनवमी का मेला यही पौष माह में होता है, यही करेक्ट है। बाकी सभी जो तीनों कथन है वो क्या है? गलत है, तो ध्यान दीजिएगा इसको, ठीक है। पांचवा, तो पांचवा का आंसर हो जाएगा बी। चलिए अब उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, छठवां क्वेश्चन। <clears throat> छठवां क्वेश्चन क्या है देखिए, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो डायग्राम से गंगा दशहरा, ठीक है, ये और ये तुपकी, देखो तुपकी बांस से बना हुआ क्या होता है, ये वाद्य यंत्र होता है, ठीक है, जिसे बजाया जाता है तुपकी को, भगवान जगन्नाथ की सलामी हेतु इसको चलाया जाता है, ठीक है, ये। उसके बाद देखो छठवां, तोड़ा कहाँ पहना जाता है, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन ये भी, तोड़ा कहाँ पहना जाता है, छठवां क्वेश्चन, ठीक है। ऑप्शन दिया गया है गला, पैर, कलाई और कान, ठीक है, गला, पैर, कलाई और कान, ठीक है। तो तोड़ा को पहना जाता है पैर में, तोड़ा को कहाँ पहना जाता है? पैर में, बहुत महत्वपूर्ण है। देखो आभूषण से भी क्वेश्चंस आते ही हैं, तो आपको आभूषण को अच्छे से करना ही है, ठीक है। साथ ही साथ देखो तोड़ा के साथ साथ और पैर में क्या क्या पहनते हैं, जैसे कि साटी पहनते हैं, ठीक है, और क्या पहनते हैं, पैरी पहनते हैं, ठीक है, इसी को पैजन भी बोलते हैं। और आपको याद रखना है लच्छा, ठीक है, लच्छा भी पहना जाता है पैर में, ठीक है, ये भी। और बिछिया भी पहनते हैं पैर में, बिछिया। और क्या पहना जाता है, बिछिया, बिछिया के साथ साथ ककनी भी आपको याद रखना है, ठीक है, ये कहाँ पहनते हैं, पैर में पहना जाता है, ठीक है, सॉरी ककनी बोलते हैं चुटकी जी, चुटकी, ठीक है, चुटकी, चुटकी याद रखना है आपको ये, ठीक है। तो साटी, पैरी, अपैजन, लच्छा, बिछिया और चुटकी, ये सभी को कहाँ पहना जाता है, तो पैर में पहना जाता है। कहाँ पहना जाता है, पैर में, ठीक है, इसको आपको याद रखने हैं, ठीक है, ये चुटकी है, याद रखना, ठीक। उसके बाद देखते हैं कलाई, कलाई में क्या क्या पहना जाता है, कलाई में पहनते हैं ककनी, ठीक है, ककनी पहना जाता है, कंगन पहनते हैं, ठीक है, चूड़ी पहना जाता है कलाई में, फिर पटा पहना जाता है, ठीक है, पटला पहना जाता है, इसको भी आपको याद रखना है ये कलाई में, ठीक है। ककनी, कंगन, चूड़ी, पटा, पटला, ऐंठी, ऐंठी भी कहाँ पहनते हैं, तो कलाई में, ऐंठी, ठीक है, ऐंठी भी पहनते हैं, याद रखना है आपको, ठीक है। ककनी, कंगन, चूड़ी, पटा, पटला, ऐंठी, ये सब कहाँ पहना जाता है, तो कलाई में पहना जाता है, ठीक है। वैसे ही गला, गला में क्या क्या पहनते हैं, इसको याद रखना आपको, जैसे सूता, ठीक है, सूता पहनते हैं, सुर्रा पहनते हैं, ठीक है, सूता, सुर्रा, फिर दुलरी, ठीक है, दुलरी, उसके बाद तिलरी, दुलरी, तिलरी, हंसली, हंसली पहना जाता है, पुतरी भी पहनते हैं, ठीक है, पुतरी। और आपको याद रखना है कंठा, याद रखना है, ठीक है, कंठा, ताबीज आपको याद रखना है, ठीक है, कंठा, ताबीज, तो इन सभी को कहाँ पहनते हैं, तो गला में पहना जाता है। सूता, सुर्रा, दुलरी, तिलरी, हंसली, पुतरी, कंठा, ताबीज, इन सबको गला में पहनते हैं। वैसे ही कान में क्या क्या पहना जाता है, कान में पहनते हैं खिनवा, ठीक है, कान में पहना जाता है खिनवा, याद रखना। एक होता है खिनवा, खिनवा को कहाँ पहना जाता है, खिनवा को, खिनवा को नाक में पहनते हैं, लेकिन खिनवा को कहाँ पहनते हैं, तो कान में पहनते हैं। खिनवा हो जाएगा, इयरिंग हो जाएगा, ठीक है, इयरिंग हो जाएगा, और खोटीला हो जाएगा, ठीक है, खोटीला, ठीक है, तरकी हो जाएगा, लुरकी हो जाएगा, ठीक है, तरकी लुरकी, तो इन सभी को कहाँ पहनते हैं? कान में पहना जाता है, ठीक है। तो देखिए तोड़ा, हमारा क्वेश्चन क्या था, तोड़ा कहाँ पहना जाता है? तो तोड़ा पहना जाता है पैर में। पैर में साथ ही साथ सांटी पहनते हैं, पैरी पहनते हैं, लच्छा, बिछिया, चुटकी, इन सभी को पैर में पहना जाता है, ठीक है। गला में सुता, सुर्रा, दुलरी, तिलरी, हंसली, पुतरी, कंठा, ताबीज, ये सबको गला में पहनते हैं। कलाई में ककनी, कंगन, चूड़ी, पटा, पटला, ऐंठी, ये सबको कलाई में पहना जाता है। कान में खिनवा, एरिंग, खोटीला, तरकी, लुरकी, ठीक है, इन सबको कान में पहनते हैं, याद रखना। और खिनवा को कहाँ पहना जाता है? तो इसको नाक में पहना जाता है। एक जैसे शब्द है खिनवा और खिनवा, इसको ध्यान में देना है, ठीक है, ये ठीक है। तो छठवां का आंसर हो जाएगा बी, पैर में, ठीक है, पैर में पहना जाता है किसको? तोड़ा को। अभी देखेंगे कौन, किसे तोड़ा कहते हैं, डायग्राम से देखो, ये यहाँ पर दिखा, डायग्राम से दिखाया गया है तोड़ा, ठीक है, ये ठीक है, इसको पैर में पहना जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अब इसके बाद हम लोग चलते हैं, यहाँ पर जैसे देख रहे हो करधन है, कमर में पहनते हैं, ठीक है, ये रुपया इसको गला में पहना जाता है, ठीक है, ये सुर्रा ये गला में पहना जाता है, जिस जैसे आप अभी आप लोग को बताया था, ठीक है, ये। अब उसके बाद चलते हैं हम लोग अलग नेक्स्ट क्वेश्चन पे, सातवां क्वेश्चन। सातवां क्वेश्चन क्या है, देखो सूची अ को सूची <clears throat> सूची ए को सूची बी से सुमेलित कीजिए, ठीक है, सूची ए को सूची बी से सुमेलित कीजिए, सूची ए को सूची बी से सुमेलित कीजिए। देखो सूची ए क्या है और सूची बी क्या है। सूची ए में डभरा का मेला कहाँ लग रहा है? रामनवमी के अवसर पर। आपको ये मिलाना है कि जो मेला है वो कौन कौन से अवसर पर आयोजित होता है, ठीक है। तो डभरा का मेला ऑप्शन दिया गया है रामनवमी, महादेव मेला कार्तिक पूर्णिमा, राजीव मेला माघ पूर्णिमा और कुटी घाट का मेला बसंत पंचमी, ठीक है। तो कब कब आयोजन होता है मेला का, उसके आधार पर हमको इसको मैच करना है, मिलाना है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। तो डभरा का मेला, डभरा का मेला कहाँ लगता है? तो राम, डभरा का मेला कब लगता है? तो रामनवमी के समय लगता है। कहाँ लगता है डभरा? शक्ति, ठीक है, शक्ति में लगता है, याद रखना, ठीक है। उसके बाद है महादेव का मेला, ये किस अवसर पर लगता है? तो ये लगता है कार्तिक पूर्णिमा के अवसर पर, ठीक है। तो बी का दो हो जाएगा, ठीक है, कार्तिक पूर्णिमा के अवसर पर महादेव का मेला खारून नदी के तट पर, आप सभी को पता होगा। तीसरा देखो राजिम का मेला, राजिम का मेला कब लगता है? तो माघ पूर्णिमा के समय राजिम का मेला लगता है। और चौथा है कुटी घाट का मेला, ये बसंत पंचमी के समय लगता है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए का वन, ठीक है, बी का दो, सी का आ, तीन और डी का क्या हो जाएगा? चार हो जाएगा, ठीक है, डी का क्या हो जाएगा? चार हो जाएगा, ठीक है। तो देखो कौन कौन सा ऑप्शन में है ये, अर्थात हम लोग का आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा, ठीक है। ए का वन, बी का टू, सी का थ्री और डी का फोर, अर्थात कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? सी ऑप्शन, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक। ये तो डभरा का मेला रामनवमी के अवसर पर, महादेव घाट का मेला है वो कार्तिक पूर्णिमा के अवसर पर, राजिम का मेला माघ पूर्णिमा के अवसर पर और कुटी घाट का जो मेला है वो बसंत पंचमी के अवसर पर होता है, ठीक है, ये चीज़। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, आठवां क्वेश्चन। आठवां क्वेश्चन क्या देखते हैं कि जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो राजिम माघी पुन्नी मेला 2022 छत्तीसगढ़ में आयोजन हुआ, तो उसका पिक्चर है, आप लोग गए भी होंगे, ठीक है। ये महादेव घाट का मेला है, ठीक है।
आठवां क्वेश्चन देखो, छत्तीसगढ़ लोकगीत का परिचय के रचयिता कौन है? ये एक रचना है छत्तीसगढ़ लोकगीत, इस लोकगीत का परिचय, तो इसके रचयिता कौन है, ऐसा क्वेश्चन पूछा गया है। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये भी। छत्तीसगढ़ लोकगीत के परिचय के रचयिता कौन है? ऑप्शन दिया गया है श्यामाचरण दुबे, हरि ठाकुर, दानेश्वर शर्मा और सुंदरलाल शर्मा, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा श्यामाचरण दुबे। क्या हो जाएगा? श्यामाचरण दुबे। श्यामाचरण दुबे ने ही छत्तीसगढ़ लोकगीत का परिचय है ना, इस रचना को लिखा है, ठीक है, याद रखिएगा। और आपको याद रखना है हरि ठाकुर, हरि ठाकुर का एक रचना है महत्वपूर्ण, सुरता के चंदन, ठीक है, सुरता के चंदन, सुरता के चंदन, ये भी बार बार पूछा जाता है, किसका है? तो हरि ठाकुर का है। सुंदरलाल शर्मा जो प्रथम खंड काव्यकार है, इसका प्रथम खंड काव्य क्या है? तो दान लीला, ठीक है, याद रखना आप लोग को, दान लीला, ये भी क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है, ठीक है, सुंदरलाल शर्मा का, ठीक है। इसे छत्तीसगढ़ का गांधी कहा जाता है सुंदरलाल शर्मा को, आप सभी को पता होगा। इसी के, इसी के कारण ही गांधी जी यहाँ छत्तीसगढ़ में आए थे प्रथम बार, गांधी जी को लेने गए थे, आप सभी को पता होगा, ठीक है। तो हो जाएगा आठवां, तो आठवां का करेक्ट आंसर होगा ए श्यामाचरण दुबे। श्यामाचरण दुबे का रची, इसी का रचना है छत्तीसगढ़ लोकगीत का परिचय, ठीक है, इसी का रचना है छत्तीसगढ़ लोकगीत का परिचय, याद रखना है। चलो नाइन्थ क्वेश्चन में चलते हैं। नाइन्थ क्वेश्चन क्या देखो, भरथरी गायन की प्रसिद्ध गायिका कौन है? ठीक है, भरथरी गायन की प्रसिद्ध गायिका कौन है? ऑप्शन आप लोग के पास दिया गया है अलका चंद्राकर, रितु वर्मा, तीजन बाई, इनमें से कोई नहीं, ठीक है, अलका चंद्राकर, रितु वर्मा, तीजन बाई, इनमें से कोई नहीं। देखो ऑप्शन क्या दिया गया है, रितु वर्मा, रितु वर्मा पंडवानी की गायिका है, ठीक है, पंडवानी की गायिका है रितु वर्मा। ये पंडवानी की वेदमती शैली की या वेदमती शाखा की गायिका है, ठीक है। तीजन बाई, अभी हम लोग तीजन बाई के बारे में पढ़ा है, ठीक है, तो तीजन बाई है वो पंडवानी की कापालिक शैली की प्रमुख गायिका है, ठीक है। और उसके बाद है एक दिया है अलका चंद्राकर और डी, इनमें से कोई नहीं। आप क्वेश्चन दिया गया है भरथरी गायन की प्रसिद्ध गायिका कौन है, ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, ठीक है, क्योंकि भरथरी गायन की प्रसिद्ध गायिका कौन है, तो स्वर्गीय, स्वर्गीय श्रीमती सुरुजबाई खांडे, श्रीमती सुरुजबाई खांडे, ठीक है, सुरुजबाई खांडे, सुरुजबाई खांडे, ठीक है, सुरुजबाई खांडे, ये कौन है, तो ये भरथरी की प्रमुख गायिका है, ठीक है, भरथरी की प्रमुख गायिका है। जैसे कि इसके बाद दिखा रहा हूँ इसका पिक्चर आप लोग को, ये, ये सुरुजबाई खांडे, ये क्या है, भरथरी की प्रमुख गायिका है, ठीक है। जो भरथरी जो गायन होता है वो किस पर आधारित होता है, तो भरथरी गायन है वो राजा भरथरी और रानी पिंगला के वियोग कथा पर आधारित गीत होता है, ठीक है। जो भरथरी है वो रानी पिंगला, राजा भरथरी और रानी पिंगला के वियोग कथा पर आधारित गीत होता है भरथरी गीत, ठीक है। और भरथरी गीत में याद रखना आप लोग को जो वाद्य यंत्र प्रयोग होता है, वाद्य यंत्र वो होता है इकतारा और सारंगी, ठीक है, इकतारा और सारंगी, सारंगी, ठीक है, इकतारा और सारंगी। तो इसके करेक्ट आंसर हो जाएगा भरथरी गायन की प्रमुख गायिका तो सुरुजबाई खांडे, ठीक है, सुरुजबाई खांडे, सुरुजबाई खांडे, ठीक है, ये इसका करेक्ट आंसर होगा जो कि ऑप्शन में नहीं दिया गया है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, डी, इनमें से कोई नहीं, ठीक है। अब उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, दसवां क्वेश्चन।
दसवां क्वेश्चन क्या है देखिए, जैसे कि अभी देखिए इसका पिक्चर। दसवां क्वेश्चन निम्न में से असुमेलित है, ठीक है, असुमेलित है उसको देखना है, ठीक है, कौन सा सुमेलित नहीं है। ऑप्शन दिया गया है ए इकतारा सारंगी। देखो इधर एक तरफ वाद्य यंत्र है, ठीक है, ये वाद्य यंत्र है और इसको कौन से गीत के दौरान बजाते हैं उसको इधर दिया गया है, ठीक है। तो इकतारा और सारंगी उसको भरथरी गायन के समय बजाते हैं, ऐसा दिया गया है। टिमकी और ढोलक को पंथी गीत के समय, तंबूरा और करताल को पंडवानी के समय और गढ़वा बाजा को राउत नाचा के समय, ठीक है। तो क्वेश्चन पूछा गया कौन सा असुमेलित है, असुमेलित इसको बताना है। इकतारा और सारंगी भरथरी के समय बजाते हैं, भरथरी के समय प्रयुक्त होने वाला वाद्य यंत्र जस्ट अब भी पहले डिस्कस किया था, तो ये तो सही हो जाएगा, ठीक है, इकतारा और सारंगी। बी है टिमकी और ढोलक, टिमकी और ढोलक पंथी गीत दिया है, लेकिन ये गलत हो जाएगा। जो टिमकी और ढोलक है इसको बजाया जाता है चंदैनी गायन में, ठीक है, चंदैनी गायन में, चंदैनी गायन में इस वाद्य यंत्र का प्रयोग किया जाता है टिमकी और ढोलक का, लेकिन ऑप्शन में दिया गया पंथी गीत, तो ये क्या हो जाएगा हमारा गलत हो जाएगा, यही असुमेलित है, ठीक है। पंथी गीत में कौन सा वाद्य यंत्र का प्रयोग करते हैं, मांदर और झांझ, ठीक है, मांदर और झांझ का प्रयोग किया जाता है पंथी गीत में, ठीक है, ये याद रखना है, ठीक है। ये तंबूरा और करताल पंडवानी में, जैसे पहला क्वेश्चन लोग चर्चा किए थे, तंबूरा और करताल पंडवानी में किया जाता है, सही है, ठीक है। उसके बाद डी है गढ़वा बाजा, ठीक है, गढ़वा बाजा ये राउत नाचा में बजाया जाता है, ये भी करेक्ट है, ठीक है। तो कौन सा असुमेलित है, टिमकी और ढोलक, क्योंकि टिमकी और ढोलक को चंदैनी ज्ञान में बजाया जाता है, यहाँ पास ऑप्शन दिया गया पंथी, तो इस यही जो हमारा ऑप्शन बी है वही असुमेलित है, ठीक है। अब उसके बाद चलते हैं हम लोग ग्यारहवां क्वेश्चन में। ग्यारहवां क्वेश्चन क्या है देखिए, देखिए इससे पहले आप लोग देख लो वाद्य यंत्रों को, ठीक है। ये क्या है देखो, ढोलक है, तंबूरा है, सारंगी है, ठीक है, ये गढ़वा बाजा हो जाएगा, ये करताल हो जाएगा, ये टिमकी हो जाएगा, ठीक है, ये समझ आ गया। ये जो ढोलक होता है, ठीक है, ढोलक हो जाएगा, ये टिमकी हो जाएगा, गढ़वा बाजा, ये सब औनद्ध वाद्य यंत्र के अंतर्गत आता है, औनद्ध वाद्य यंत्र के अंतर-, अंतर्गत, ठीक है। और ये तंबूरा हो जाएगा, सारंगी, ये सब तंतु वाद्य यंत्र के अंतर्गत आता है, ठीक है। तंतु वाद्य यंत्र क्या होता है, जिसमें तार लगा होता है, देखो एक तार लगा हुआ है ना, तो इसी को तंतु वाद्य यंत्र बोलते हैं, ठीक है। तो इस तार, तार लगा होता है जिसको हम लोग नाखून या उंगली की मदद से या स्ट्राइक, स्ट्रिक की मदद से हम लोग क्या करते हैं, इसको प्ले करते हैं, बजाते हैं, ठीक है। तो इसको भी याद रखना है आप लोग को। चलो इसके बाद हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। <clears throat> ये गढ़वा बाजा देख रहे हो, ठीक है। ग्यारहवां क्वेश्चन क्या है, निम्न पर विचार कीजिए, निम्न पर विचार कीजिए, कौन सा कथन सही नहीं है, पूछा गया है कौन सा कथन सत्य नहीं है, सही नहीं है, ठीक है। पहला, सर्वाधिक गोदना प्रिय जनजाति बैगा है। दूसरा, सर्वाधिक गोदना गुदवाने वाली जनजाति बैगा है, ठीक है। तीसरा क्या दिया गया, छत्तीसगढ़ में गोदना गोदने का कार्य सामान्यतः ओझा कुंजर एवं बंजारा समुदाय के लोगों द्वारा किया जाता है, ठीक है। ओझा कुंजर एवं बंजारा समुदाय के लोगों द्वारा किया जाता है, ऐसा क्वेश्चन दिया गया, ठीक है। तो हमको पहचानना है कौन सा कथन सत्य नहीं है, उसको असत्य कथन को पहचानना है। तो पहला देखो, सर्वाधिक गोदना प्रिय जनजाति बैगा है तो करेक्ट है, है ना। सर्वाधिक गोदना प्रिय जनजाति कौन सा है, तो बैगा तो करेक्ट है। आप सभी को पता है कि बैगा जनजाति विश्व की सर्वाधिक गोदना प्रिय जनजाति है। और ये जो बैगा, बैगा जनजाति के लोग हैं अपने आप को medicine man of the god कहते हैं, अर्थात गोडों के पुजारी के रूप में अपने आप को जानते हैं, ठीक है, बैगा जनजाति के लोग। और बैगा जनजाति का जो विस्तार है कहाँ है, मैकल पर्वत श्रेणी वाला जो बेल्ट है, अर्थात कवर्धा, राजनांदगांव, मुंगेली, गौरेला, पेंड्रा, मरवाही, बिलासपुर, इन सभी जिलों में बैगा जनजाति का विस्तार है। और ये भी आप लोग को पता होगा कि बैगा जनजाति क्या है, जो विशेष पिछड़ी जनजाति घोषित किया गया है उसके अंतर्गत आता है, ठीक है, ये भी याद रखना है। सर्वाधिक गोदना गुदवाने वाले जनजाति बैगा, यही गलत हो जाएगा क्योंकि सर्वाधिक गोदना गुदवाने वाले जनजाति कौन सा है, तो कमार है, ठीक है। कौन सा जनजाति सर्वाधिक गोदना गुदवाते हैं, तो कमार जनजाति के लोग सर्वाधिक गोदना गुदवाते हैं, ठीक है। कमार जनजाति का विस्तार कहाँ है, स्पेशली गरियाबंद जिला में है, ठीक है, और धमतरी जिला के मगरलोड तहसील में कमार जनजाति का विस्तार। कमार जनजाति का जो परंपरागत कार्य क्या है, तो वो लोग बांस शिल्प का कार्य करते हैं, ठीक है। ये भी क्या है, एक विशेष पिछड़ी जनजाति है कमार जनजाति, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, सर्वाधिक गोदना गुदवाने वाले जनजाति बैगा नहीं है, बैगा नहीं कौन है, तो कमार है, याद रखना है। तीसरा देखो, छत्तीसगढ़ में गोदना गोदने का कार्य समानता ओझा, कुंजर एवं बंजारा समुदाय के लोगों द्वारा किया जाता है, ठीक है। ये भी, ये पहला और तीसरा स्टेटमेंट सही है, दूसरा गलत है। तो इसका क्वेश्चन क्या था, कौन सा कथन सत्य नहीं है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, है ना, ये दूसरा, मतलब ऑप्शन देखते हैं तो सी, केवल दो, केवल दो क्या है, ये सत्य नहीं है, बाकी जो पहला और तीसरा है वो सत्य है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, केवल दो, ये। चलिए अब उसके बाद चलते हैं बारहवां क्वेश्चन। बारहवां क्वेश्चन क्या देखो, जैसे कि ये देख रहे हो कमार जनजाति की महिलाएं हैं, पूरा गोदना गुदवाई हुई अपने शरीर पे, देख रहे हो, ठीक है। ये तुड़बुड़ी तासा नंगाड़ा किस प्रकार के वाद्य यंत्र है, तुड़बुड़ी तासा और नंगाड़ा किस प्रकार के वाद्य यंत्र है, ए दिया गया तंतु, बी औनद, सी घन और डी सुशीर, ठीक है। तो आप सभी को ध्यान में रखना है वाद्य यंत्र को, ठीक है। वाद्य यंत्र को चार भागों में बांटा गया है, कितने भागों में, चार भागों में बांटा गया है। एक होता है पहला तंतु वाद्य यंत्र, ठीक है, तंतु वाद्य यंत्र। दूसरा होता है औनद्ध वाद्य यंत्र, औनद्ध, औनद्ध वाद्य यंत्र होता है। तीसरा होता है घन वाद्य यंत्र और चौथा क्या होता है, सुशीर वाद्य यंत्र। चौथा क्या होता है, सुशीर वाद्य यंत्र, ठीक है, सुशीर वाद्य यंत्र चौथा। चार प्रकार के वाद्य यंत्र होते हैं। भरत मुनि के आधार पर वाद्य यंत्र को क्या किया गया है, <clears throat> बांटा गया है ना चार भागों में। तो तंतु वाद्य यंत्र, औनद्य वाद्य यंत्र, घन वाद्य यंत्र और सुशीर वाद्य यंत्र, ठीक है। तंतु वाद्य यंत्र क्या होता है, जिसमें तार लगे होते हैं, जिसे उंगली के माध्यम से, नाखून के माध्यम से या स्टिक के माध्यम से बजाया जाता है, स्टिक के माध्यम से, ठीक है। औनद्य वाद्य यंत्र क्या होता है, इसमें कोई खोखला वस्तु होता है जिसमें, जिसके ऊपर में चमड़े का परत लगाकर उसे बनाते हैं, ठीक है। ये जैसे खोखला कोई वस्तु है, ठीक है, ये एक सेकंड, जैसे खोखला कोई वस्तु है तो इसके ऊपर में चमड़े का क्या करते हैं, परत लगाकर, ठीक है, चमड़े का परत लगाकर इस वाद्य यंत्र को बचाया जा, बनाया जाता है, औनद्य वाद्य यंत्र को। घन वाद्य यंत्र क्या होता है, तो घन वाद्य यंत्र का जो निर्माण है वो कठोर काष्ठ से या कठोर धातु से बनाया जाता है, से निर्माण किया जाता है, ठीक है। और इस घन वाद्य यंत्र को बाहरी आघात देकर बजाया जाता है, जैसे घंटी, घंटी को हम लोग जब बाहरी आघात देते हैं तब बजता है ना, तो वो घन वाद्य यंत्र के अंतर्गत आ जाएगा, ठीक है। और एक चीज़ याद रखना, जो घंटी को ना गोंडी भाषा में मुयांग के नाम से जानते हैं, मुयांग, ठीक है, मुयांग कहा जाता है। और सुशीर वाद्य यंत्र क्या होता है, तो जिसे फूंक कर बजाते हैं, ठीक है, जिसे मुंह से फूंक कर बजाया जाता है या जिसे हवा के प्रवाह के माध्यम से बजाया जाता है उसे सुशीर वाद्य यंत्र कहा जाता है, ठीक है। तो इसमें क्वेश्चन में क्या पूछा गया, तुड़बुड़ी तासा नंगाड़ा किस प्रकार के वाद्य यंत्र है, तंतु, औनद्ध, घन की सुशीर। तो अभी आप सभी को पता चल गया होगा इसका आंसर क्या आएगा, तो औनद्य वाद्य यंत्र, ठीक है। किसी के खोखले, किसी खोखले पदार्थ पर, किसी खोखले पदार्थ पर चमड़े को चमड़े का परत लगाकर इस वाद्य यंत्र को बनाते हैं, इसी को औनध्य वाद्य यंत्र कहा जाता है, ठीक है। तो ये जो नंगा तुड़बुड़ी, तासा और नंगाड़ा है वो औनध्य वाद्य यंत्र के अंतर्गत आ जाएगा, याद रखिएगा, ठीक है। तंतु जिसमें तार लगे होते हैं, औनद्य वही जिसे जिसमें खोखले जो पदार्थ है उस पर चमड़े का परत लगाकर बनाते हैं। घन जिसे जो ठोस काष्ठ या ठोस धातु के द्वारा बनाया जाता है, ठीक है। और सुशील जिसे मुंह से फूंक कर बजाते हैं या हवा के प्रवाह से बजाया जाता है, याद रखिएगा। तो बारहवां का आंसर हो जाएगा बी। अब उसके बाद चलते हैं हम लोग तेरहवां क्वेश्चन। तेरहवां क्या है, देख जैसे कि आप लोग डायग्राम से देख पा रहे हो, ठीक है। ये क्या हो जाएगा, तासा है, ये क्या है, नंगाड़ा, ठीक है। ये खोखले क्या है, वस्तु है, उस पर चमड़े का परत लगाकर बनाया गया। देखो खोखले जो पदार्थ है जिसपे चमड़े का परत लगाकर इसको बनाया गया है, ठीक है। तो कौन से वाद्य यंत्र के अंतर्गत आएगा, तो ये औनद्य वाद्य यंत्र के अंतर्गत आएगा, ध्यान में रखिएगा। चलिए अब उसके बाद चलते तेरहवां क्वेश्चन क्या है, कौन सा कथन असत्य है। ए असत्य पूछा जा रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी, कौन सा कथन असत्य पूछ असत्य है, असत्य पूछा जा रहा है, ठीक है। ए है घड़वा शिल्पकला में भ्रष्ट मोम पद्धति का उपयोग होता है। बी ढोकरा कला के शिल्पकार जयदेव BAGHEL है। सी रजवार भित्ति शिल्प में मिट्टी व प्राकृतिक रंगों से घर की दीवार एवं खिड़कियों में सुंदर कलाकृति की जाती है। और डी है छत्तीसगढ़ में काष्ठ कला के लिए माड़िया जनजाति प्रसिद्ध है, ठीक है। तो कौन सा कथन असत्य उसको देखना है। तो पहला देखते हैं घड़वा शिल्पकला में भ्रष्ट मोम पद्धति का उपयोग होता है, सही है, करेक्ट है, ठीक है। घड़वा शिल्प कला है वो विशेषतः छत्तीसगढ़ में देखा जाए तो बस्तर और कोंडागांव जिले में प्रचलित है। इसमें क्या किया जाता है, तांबा और जो वो है पीतल है उसका प्रयोग करके, सॉरी हाँ तांबा और इसका कांसा का प्रयोग करके कांस की मूर्ति बनाते हैं, कांस के बर्तन बनाते हैं और उसके क्या बनाए जाते हैं, सजावटी सामान बनाया जाता है, ठीक है। तो ये पहला तो करेक्ट हो जाएगा। दूसरा क्या है, ढोकरा कला के शिल्पकार जयदेव BAGHEL है, ठीक है, ये भी करेक्ट आंसर है। ढोकरा कला ये कहाँ प्रसिद्ध है, तो छत्तीसगढ़ के कोंडागांव जिला में विशेषतः, ठीक है, ये कोंडागांव, कोंडागांव जिला में प्रसिद्ध है। तो ढोकरा कला के जो शिल्पकार जयदेव BAGHEL है ये सत्य है, ठीक है, ये भी करेक्ट है। तीसरा देखते हैं रजवार भित्ति शिल्प में मिट्टी व प्राकृतिक रंगों से घर की दीवार एवं खिड़कियों में सुंदर कलाकृति की जाती है, ये भी करेक्ट है, ठीक है। रजवार भित्ति शिल्पकला में मिट्टी व प्राकृतिक रंगों से घर की दीवार एवं खिड़कियों में सुंदर कलाकृति किया जाता है, ये भी करेक्ट है। डी देखो, छत्तीसगढ़ में काष्ठ कला के लिए माड़िया जनजाति प्रसिद्ध है, यही गलत हो जाएगा क्योंकि छत्तीसगढ़ में काष्ठ कला के लिए मुड़िया जनजाति प्रसिद्ध है, माड़िया नहीं है, कौन सा है, मुड़िया जनजाति प्रसिद्ध है, ठीक है, ये ठीक है, मुड़िया या मुरिया, यही जो मुड़िया जनजाति है ये छत्तीसगढ़ में सांस्कृतिक रूप से सबसे संपन्न जनजाति, इसको भी आप लोग को याद रखना है, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ में काष्ठ कला के लिए मुड़िया जनजाति प्रसिद्ध है, ना कि माड़िया, तो ऑप्शन डी असत्य हो जाएगा, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, डी, ठीक है, डी, छत्तीसगढ़ में काष्ठ कला के लिए माड़िया जनजाति प्रसिद्ध है, है ना, ये गलत है, वही असत्य को चुनना है। अब उसके बाद चलते हैं फोर्टीन नंबर क्वेश्चन में, चौदह नंबर क्वेश्चन पे क्या है, देखिए जैसे कि आप देख पा रहे हो डायग्राम, ठीक है, डायग्राम आप देख पा रहे हो, ये घड़वा शिल्पकला है, ये घड़वा शिल्पकला, ठीक है, ये हो जाएगा ढोकरा शिल्पकला है, और ये क्या देखो रजवार भित्ति शिल्पकला, ठीक है, ये क्या है घड़वा शिल्पकला, ये ढोकरा शिल्पकला, ये रजवार भित्ति शिल्पकला, ठीक है ना। इस पे ये विभिन्न प्रकार के क्या बनाए गए हैं, आ, आ, सजावटी सामान बनाया गया है, ठीक है, ये याद रखिएगा। धनकुल जगार गीत के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? ठीक है, धनकुल जगार गीत के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? ए है यह हल्बा एवं भतरा जनजाति द्वारा गाया जाता है, बी गायन की भाषा हल्बी होती है, सी वाद्य यंत्र के रूप में मटकी, सूपा, बांस, खपची एवं धनुष आदि का प्रयोग किया जाता है, और डी इस गीत को सरगुजा अंचल में गाया जाता है। ठीक है, क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है, कौन सा कथन सही नहीं है, ठीक है, सही नहीं है पूछा जा रहा है। ठीक है, तो पहला देखते हैं यह हल्बा एवं भतरा जनजाति के द्वारा गाया जाता है, ये तो करेक्ट है। ठीक है, जो धनकुल जगार है इसको हल्बा एवं भतरा जनजाति के द्वारा गाते हैं, और जो हल्बा भतरा जनजाति का विस्तार कहाँ है, तो स्पेशली बस्तर क्षेत्र में, ठीक है, याद रखिएगा। गायन की भाषण जो गायन की जो भाषा है वो हल्बी होती है, ठीक है, गायन की भाषा हल्बी है तो ये भी करेक्ट है। ठीक है, जो धनकुल जगार गीत है इसके गायन की भाषा हल्बी होता है, ये भी करेक्ट है। तीसरा देखते हैं वाद्य यंत्र के रूप में मटकी, ये क्वेश्चन दो तीन बार पूछा गया, इसको ध्यान रखिएगा। वाद्य यंत्र के रूप में मटकी, सूपा, बांस, खपची और धनुष आदि का प्रयोग किया जाता है, तो ये भी क्या है, सत्य है, ये भी क्या है, सत्य है। याद रखना धनकुल जगार में वाद्य यंत्र के रूप में मटकी का प्रयोग करते हैं, सूपा का प्रयोग करते हैं, बांस की खपची का भी प्रयोग करते हैं और धनुष का भी प्रयोग करते हैं। ठीक है, यहाँ से क्वेश्चन बना हुआ है। और डी इस गीत को सरगुजा अंचल में गाया जाता है। अभी जस्ट हम देखें कि हल्बा एवं भतरा जनजाति का विस्तार मुख्यतः कहाँ है, तो बस्तर, बस्तर संभाग में, ठीक है। और ये डी ऑप्शन क्या बोल रहा है कि इस गीत को सरगुजा अंचल में गाया जाता है, तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी आ जाएगा। ठीक है, तो कौन सा कथन सही नहीं है, तो कथन डी सही नहीं है, क्योंकि जो धनकुल जगार गीत को बस्तर अंचल में गाया जाता है, ना कि सरगुजा अंचल में। ठीक है, इसको याद रखना है। अब इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, पंद्रहवें नंबर के क्वेश्चन में। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो, देखो ये धनकुल जगार गीत गाया जा रहा है, ठीक है, ये मटकी है, ये बांस है, ठीक है, धनुष हो जाएगा, ये मटकी है, सॉरी ये मटकी सूपा है, ये, ये धनुष हो जाएगा, ये बांस की खपची जो पकड़ी हुई है, ठीक है, ये आपको याद में रखना है। अब उसके बाद देखो पंद्रह क्वेश्चन है, कर्मा नृत्य का आयोजन सरगुजा क्षेत्र में किस माह में किया जाता है? ठीक है, कर्मा नृत्य का आयोजन सरगुजा क्षेत्र में किस माह में किया जाता है? ए भादो, बी फाल्गुन, सी सावन और डी अश्विन। ठीक है, क्या क्या देंगे ऑप्शन? भादो, फाल्गुन, सावन और अश्विन। ठीक है, तो थोड़ा सा हम लोग कर्मा नृत्य के बारे में चर्चा कर लेते हैं। कर्मा नृत्य, ठीक है, कर्मा नृत्य सबसे पहले याद रखना है, सबसे लोकप्रिय नृत्य है, ठीक है, सबसे लोकप्रिय नृत्य है, लोकप्रिय नृत्य है कर्मा नृत्य, सबसे लोकप्रिय नृत्य है। ठीक है, कर्मा नृत्य क्या है? कृषि पर आधारित नृत्य है। ठीक है, कृषि पर आधारित नृत्य है, याद रखना है आपको, कृषि पर आधारित नृत्य है। ठीक है, तीसरा चीज इसमें आपको याद करना है जो इंपॉर्टेंट फैक्ट है, जो कर्मा नृत्य को स्त्री एवं पुरुष दोनों लोग करते हैं। ठीक है, स्त्री एवं पुरुष, स्त्री एवं पुरुष दोनों करते हैं इस नृत्य को, स्त्री एवं पुरुष दोनों करते हैं, स्त्री एवं पुरुष दोनों करते हैं इस नृत्य को, कर्मा नृत्य को। ठीक है, याद रखना। जैसे कि अब देखे थे हम लोग ने कौन सा पहला क्वेश्चन, भतरा नाट, भतरा नाट को केवल पुरुष लोग करते हैं, ठीक है, लेकिन इसमें कर्मा नृत्य को स्त्री एवं पुरुष दोनों लोग करते हैं, अर्थात इस नृत्य में स्त्री एवं पुरुष दोनों भाग लेते हैं। ठीक है, अब उसके बाद चौथा याद रखना है जो कर्मा नृत्य है, ठीक है, ये विजयादशमी से प्रारंभ होता है, विजयादशमी, ठीक है, विजयादशमी से प्रारंभ होता है और कब तक चलता है, तो आने वाले वर्षा ऋतु तक चलता है। ठीक है, आने वाले वर्षा ऋतु तक, आने वाले वर्षा ऋतु तक चलता है, ऋतु तक चलता है। ये विजयदशमी से प्रारंभ होता है और आने वाले वर्षा ऋतु तक क्या है, चलता है, जो कर्मा नृत्य है वो, ठीक है, इसको भी याद रखना है। और एक चीज़ और पूछा जाता है क्वेश्चन कि कर्मा नृत्य को किस समय नहीं किया जाता, तो इसे वर्षा ऋतु के समय नहीं करते, ठीक है, वर्षा ऋतु के समय नहीं करते। देखो प्रारंभ होता है विजयदशमी से और आने वाले आने वाले वर्षा ऋतु तक चलता है। जैसे ही वर्षा ऋतु का आगमन होता है, है ना, आगमन होता होना रहता है वहाँ तक चलेगा, और जैसे ही वर्षा ऋतु का आगमन हो जाता है तो उस समय इसको कर्मा नृत्य को नहीं करते। तो ये भी क्वेश्चन पूछा गया है कि जो कर्मा नृत्य को किस समय नहीं किया जाता तो वर्षा ऋतु के समय नहीं करते हैं, ठीक है। और कब से इसका आयोजन होता है तो विजयदशमी से लेकर आने वाले वर्षा ऋतु तक ये चलता है, याद रखना इसको, ठीक है। क्वेश्चन पूछा गया कि कर्मा नृत्य का आयोजन सरगुजा क्षेत्र में किस माह में किया जाता है, तो आ, इसमें आ जाएगा करेक्ट आंसर भादो, ठीक है। सरगुजा क्षेत्र में भादो माह में क्या किया जाता है, कर्मा नृत्य का आयोजन किया जाता है। और कुछ कुछ और जो महत्वपूर्ण बिंदु जिसको अभी हम मैंने बताया उसको ध्यान रखिएगा। सबसे लोकप्रिय नृत्य है, इस कृषि पर आधारित नृत्य है, स्त्री एवं पुरुष दोनों इसमें भाग लेते हैं इस नृत्य को, इस नृत्य में। और ये नृत्य है जो विजयदशमी से प्रारंभ होकर आने वाले वर्षा ऋतु तक चलता है, ठीक है। और इस नृत्य को वर्षा ऋतु के समय में नहीं करते हैं, आने वाले वर्षा ऋतु तक चलेगा लेकिन वर्षा ऋतु में नहीं करते हैं इसको, ठीक है। ये अब उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, ये जैसे कि देख रहे हो कर्मा नृत्य कर रही है, ठीक है ये। अब उसके बाद देखते हैं सोलह क्वेश्चन, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए, ठीक है। सुमेलित करना है, क्या करना है, सुमेलित करना है। एक तरफ लोक नृत्य दिया गया है, दूसरी तरफ जनजाति दिया गया है, ठीक है। तो कौन से लोक नृत्य को कौन से जनजाति के लोग करते हैं उसको हमको सुमेलित करना है, ठीक है। ए दिया गया गौर, उराव, बी सरहुल अबुझमाड़िया, सी दिया गया काकसार मुड़िया और डी दिया गया हुल्की पाटा माड़िया, ठीक है। तो कौन से नृत्य को कौन से जनजाति के लोग करते हैं उसको हम लोग को सुमेलित करना है, ठीक है। तो देखते हैं, चलो गौर नृत्य, गौर नृत्य को कौन लोग करते हैं, तो इसे गौर नृत्य को माड़िया जनजाति के लोग के द्वारा किया जाता है। माड़िया जनजाति को और क्या कहा जाता है, तो दंडामी माड़िया, ठीक है, दंडामी माड़िया भी बोलते हैं इसे। और इसी को ही, इसी को ही बासन हार्न माड़िया के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। बासन हार्न माड़िया, बासन हार्न माड़िया क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये लोग बासन का जो सिंग है उसको लगाकर नृत्य करते हैं, इसलिए इसको बासन हार्न माड़िया भी कहा जाता है, ठीक है। तो जो गौर नृत्य को कौन लोग करते हैं, माड़िया जनजाति के लोग करते हैं, याद रखिएगा। और इसी गौर नृत्य को वेरियर एल्विन ने विश्व का सर्वश्रेष्ठ नृत्य कहा है, ठीक है। दूसरा देखो सरहुल, सरहुल नृत्य को कौन सी जनजाति के द्वारा किया जाता है, तो सरहुल नृत्य को उरांव जनजाति के द्वारा किया जाता है, ठीक है। उरांव जनजाति के द्वारा कब करते हैं, जब साल के वृक्ष में नया फूल लग जाता है तब, ठीक है। और कौन से माह में किया जाता है, तो इसे चैत्र माह में किया जाता है। तीसरा देखो काकसार नृत्य, काकसार नृत्य को कौन से जनजाति के लोग करते हैं, तो काकसार नृत्य को किया जाता है अबुझमाड़िया जनजाति के द्वारा, ठीक है। काकसार नृत्य को अबुझमाड़िया जनजाति के द्वारा किया जाता है, ठीक है। अपने गोत्र देव को खुश करने के लिए करते हैं इस नृत्य को, ठीक है। और आप सभी को पता है कि अबुझमाड़िया जनजाति छत्तीसगढ़ की सर्वाधिक विशेष पिछड़ी जनजाति है, ठीक है, सबसे विशेष पिछड़ी जनजाति, याद रखिएगा। इसका विस्तार कहाँ है, तो नारायणपुर, बीजापुर, दंतेवाड़ा क्षेत्र में, ठीक है, अबुझमाड़िया जनजाति का विस्तार। अब उसके बाद देखते हैं हुल्की पाटा, हुल्की पाटा नृत्य को कौन से जनजाति के लोग करते हैं, तो इसे मुरिया, ठीक है, इसे मुरिया, इसी को मुरिया भी कहा जाता है, ठीक है, मुरिया जनजाति के द्वारा किया जाता है हुल्की पाटा नृत्य को, ठीक है। तो देखो आंसर क्या हो जाएगा इसका, ए का हो जाएगा फोर, बी का हो जाएगा वन, सी का हो जाएगा टू और डी का हो जाएगा थ्री, ठीक है। फोर वन टू थ्री, देखो फोर वन टू थ्री मतलब इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, ठीक है। ये इतना सबको आपको याद रखना है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। सत्रहवें नंबर क्वेश्चन क्या है, देखो कुडास और किसान इनमें से किस जनजाति की उपजातियां हैं, ठीक है। कुडास एवं किसान किस जनजाति की उपजातियां हैं, ऑप्शन दिए गए हल्बा, मुंडा, बैगा, इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि कुडास और किसान है ये उरांव जनजाति की उपजाति है, ठीक है, उरांव जनजाति की, ठीक है, उरांव जनजाति की उपजाति है कुडास और किसान, ठीक है, कुडास और किसान याद रखना है, उरांव जनजाति की उपजाति है, ठीक है। और एक और याद रखना है धनका, ठीक है, कुडास, किसान, धनका, ये सब किसका है, तो उरांव जनजाति की उपजातियां हैं, ठीक है। आप सभी को पता है उरांव जनजाति जो विशेषता देखते हैं तो सरगुजा अंचल में निवास करती है, ठीक है। और ये लोग एक विशेष पर्व मनाते हैं, सरहुल पर्व, जो साल के वृक्ष में जब फूल आता है तब मनाया जाता है, ठीक है। उरांव जनजाति के युवा को धूमकुरिया कहा जाता है, ठीक है, जिसमें जो पुरुष लोग भाग लेते हैं उसे क्या बोलते हैं, धांगर बोलते हैं, और जो महिला लोग भाग लेते हैं उसे धांगरीन बोलते हैं, ठीक है। और पुरुषों के प्रमुख को क्या बोलते हैं, धांगर महतो, और महिलाओं के प्रमुख को वारकी धांगरीन कहा जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। और जो उरांव जनजाति के लोग कौन सा पेय पदार्थ पीते हैं, तो कोसमा पीते हैं, इसको भी सब याद रखना है आप लोग को, ठीक है। तो सत्रहवें नंबर का जो आंसर है, ठीक है, सत्रहवें क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा डी, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि कुडास और किसान है वो उरांव जनजाति की उपजाति है, ठीक है। अब चलते हैं अट्ठारहवां क्वेश्चन पे। अट्ठारहवां क्वेश्चन क्या देखिए, गोपाल चंद्र मिश्र से संबंधित कौन सा कथन असत्य है, ठीक है। गोपाल चंद्र मिश्र से संबंधित कौन सा कथन असत्य है, देखना क्या पूछा जा रहा है, असत्य पूछा जा रहा है, ठीक है, असत्य। ए में दिया गया है इनका जन्म संवत 1690 के लगभग माना जाता है। बी में दिया गया इनके पिता का नाम गंगाराम और पुत्र का नाम माखन चंद्र था। सी में दिया गया है उन्होंने 1744 में खूब तमाशा की रचना की। और डी है इनकी रचना है जैमिनी, अश्वमेघ, सुदामा चरित्र, भक्ति चिंतामणि, राम प्रताप, ठीक है। तो देखते हैं कौन सा कथन असत्य है। तो पहला देखते हैं, इसका जन्म संवत 1690 के लगभग माना जाता है, ये तो करेक्ट है। बी, इसके पिता का नाम गंगाराम और पुत्र का नाम माखन चंद्र था, ये भी सही है, करेक्ट है, ठीक है। सी देखो, उन्होंने 1744 में खूब तमाशा की रचना किया, ये यहाँ पर 1744 आया ना, क्वेश्चन में 1744 दिया गया है, लेकिन एग्जैक्ट में कब किया गया है, 1746 में, ठीक है। देखो इतना माइनर सा है, ठीक है, तो अच्छे से पढ़िएगा। तो क्या है, उन्होंने 1746 में खूब तमाशे की रचना की, 1744 में नहीं 1746 में, बस यही बस गलत है। बाकी चौथा देखो, इनकी रचना है जैमिनी, अश्वमेघ, सुदामा चरित्र, भक्ति चिंतामणि, राम प्रताप, बहुत इंपॉर्टेंट रचना है, इसको रट ही लीजिएगा, ठीक है। जैमिनी, अश्वमेघ, ठीक है, सुदामा चरित्र, भक्ति चिंतामणि और राम प्रताप, ये किसकी रचना है, तो गोपाल चंद्र मिश्र की। और याद रखना जो इन्होंने खूब तमाशे की जो रचना किया है वो कौन से ईयर में किया है, कौन सन में किया है, तो 1746 में किया है, ना कि 1744 में। तो इसमें बी कथन असत्य हो जाएगा, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, सॉरी सी कथन <clears throat> असत्य हो जाएगा तो करेक्ट आंसर होगा सी हो जाएगा, ठीक है। ये कौन सा कथन असत्य है, तो सी असत्य है, तो आंसर सी हो जाएगा इसका, ठीक है। ये अब उसके बाद चलते हैं हम लोग उन्नीसवें क्वेश्चन पे, द ट्राइबल इकोनॉमी नामक पुस्तक के रचयिता, ये भी बढ़िया क्वेश्चन है, ठीक है। द ट्राइबल इकोनॉमी नामक पुस्तक के रचयिता है, ठीक है। तो पहले तो याद रखना है जो द ट्राइबल इकोनॉमी पुस्तक है वो किस जनजाति पर आधारित है, तो ये बैगा जनजाति पर आधारित है। किस पर आधारित है? बैगा जनजाति पर आधारित है ये पुस्तक, ठीक है, ये, ठीक है। ऑप्शन दिया गया है श्यामाचरण दुबे, ग्रियर्सन, पी बी नायक और दयाशंकर नाग, ठीक है। तो ट्राइबल इकोनॉमी नामक पुस्तक के रचयिता, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दयाशंकर नाग, ठीक है, दयाशंकर नाग। और कुछ कुछ और जो बुक है उसको आप लोग को याद रखना है, जैसे कि <clears throat> वेरियर एल्विन, ठीक है, Verrier Elwin, Verrier Elwin, Verrier Elwin ने चार बुक लिखे हैं, ठीक है। कौन कौन सा हो जाएगा वेरियर, इसका एक ट्रिक है बी ए जी एम, ठीक है, B A G M. Verrier Elwin ने बी ए किया और वो जी एम बन गया। बी से क्या हो जाएगा द बैगास, ठीक है, द बैगास, बैगास। उसके बाद ए से क्या हो जाएगा अगरिया, ठीक है, चलो पहले लिख देते हैं। बी से बैगास, ए से अगरिया, जी से हो जाएगा गौर और एम से हो जाएगा मुड़िया एंड देयर घोटुल, ठीक है, Muria and their Ghotul, and their Ghotul, Muria and their Ghotul. अब सभी के सामने द द लगाना है, the Baigas, the Agaria, the Gaur और the Muria and their Ghotul, ये हो जाएगा, ठीक है। वेरियर एल्विन के बुक है, याद रखिएगा, याद रखिएगा इसको, ठीक है। वैसे ही S C Roy, S C Roy, S C Roy का बुक का नाम है द बिरहोर, ठीक है, द बिरहोर, इसको भी आप लोग को याद रखना है, द बिरहोर, ठीक है। श्यामाचरण दुबे याद रखना है, श्यामाचरण दुबे, श्यामाचरण दुबे, इसके बुक का नाम है द कमार, ठीक है, द कमार। श्यामाचरण दुबे के बुक का क्या नाम है तो द कमार, ये भी इंपॉर्टेंट है, इसको भी आपको याद रखना है, ठीक है। ये टी बी नायक, ठीक है, टी बी नायक, इसके बुक का नाम है द भील, ठीक है, द भील हो जाएगा, और द अबुझमाड़िया, ठीक है, द अबुझमाड़िया, अबुझमाड़िया, याद रखना है इन सभी बुक को, ठीक है, ये ठीक। तो देखें उन्नीसवां क्वेश्चन, द ट्राइबल इकोनॉमी नामक पुस्तक के रचयिता कौन है तो दयाशंकर नाग, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी हो जाएगा, ठीक है। साथ ही साथ कुछ और जो जनजाति संबंधित पुस्तक है उसके रचयिता देखें, जैसे वेरियर एल्विन का है the Baigas, the Agaria, the Gaur, the Muria and their Ghotul, वैसे ही एस सी रॉय का है द बिरहोर, श्यामाचरण दुबे का है द कमार, और टी बी नायक का है द भील और द अबुझमाड़िया, ठीक है, याद रखना है। इसके बाद हम लोग लास्ट क्वेश्चन में चलते हैं, हमारा अंतिम क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन क्या है देखो, माड़िया जनजाति के बारे में असत्य कथन है, ठीक है, बहुत मस्त बढ़िया क्वेश्चन है ये भी। माड़िया जनजाति के बारे में असत्य कथन है, कथन दिया गया है, ए है यह जनजाति मुख्यतः बस्तर क्षेत्र में निवास करती है, बी दिया गया है इस जनजाति के लोग बायसन हान नृत्य करते हैं, सी दिया गया है इस जनजाति के लोग जंगल में झोपड़ी बनाकर रहते हैं जिन्हें पोथड़िया कहा जाता है, और डी दिया गया है माड़िया जनजाति में मकान को वैडुकुर्मा कहा जाता है, ठीक है। तो चलिए चर्चा करते हैं। यह जनजाति मुख्यतः बस्तर क्षेत्र में निवास करती है, तो करेक्ट है माड़िया जनजाति, ठीक है, बस्तर क्षेत्र में निवास करती है विशेष रूप से, ठीक है, कथन सही है। बी क्या इस जनजाति के लोग बासन हान नृत्य करते हैं, अभी देखे थे, है ना, बासन हान नृत्य करते हैं, ये लोग बासन के सिंग को लगाकर नृत्य करते हैं, इसलिए इसको बासन हान नृत्य कहा जाता है, ठीक है। और इसी बासन हान नृत्य को किसने, वेरियर एल्विन ने विश्व का सर्वश्रेष्ठ नृत्य कहा, ये भी बताया आप लोग को, तो ये भी कथन सही है।
इस प्रजाति के लोग जंगल में झोपड़ी बनाकर रहते हैं जिसे पोथड़िया कहा जाता है, ठीक है, ये गलत है जी, ठीक है। सही बात है कि इस जनजाति के लोग जंगल में झोपड़ी बनाकर रहती है, करेक्ट है, लेकिन उसे पोथड़िया नहीं कहते, उसे सिहारी कहा जाता है। क्या कहा जाता है उसे? सिहारी कहा जाता है, ठीक है। जो माड़िया जनजाति के लोग हैं वो जंगल में झोपड़ी बनाकर रहते हैं, पृथक झोपड़ी बनाकर रहते हैं, जिसे सिहारी कहते हैं, ना कि पोथड़िया कहा जाता है। चौथा देखते हैं, माड़िया जनजाति में मकान को वैडू कुर्मा कहा जाता है। ये भी बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, बढ़िया कथन है, ठीक है। याद रखिएगा कि माड़िया जनजाति में मकान को वैडू कुर्मा कहा जाता है, ठीक है। क्वेश्चन पूछा जा सकता है ये कि कौन से जनजाति के मकान को वैडू कुर्मा कहते हैं, तो माड़िया जनजाति के मकान को वैडू कुर्मा कहा जाता है। समझ आ गया, ठीक है। तो इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कौन सा कथन असत्य है, तो कथन सी, इस प्रजाति के लोग जंगल में झोपड़ी बनाकर रहते हैं जिसे पोथड़िया कहते हैं, जबकि उसके जो झोपड़ी को सिहारी कहा जाता है। तो कथन सी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। समझ आ गया। इस प्रकार से आज हमने छत्तीसगढ़ के लोक कला संस्कृति और जनजाति से संबंधित फिर से आज 20 क्वेश्चन हम देखें, ठीक है। आप सभी को समझ आया होगा। धन्यवाद।